हेलो फ्रेंड्स, आपको भी सभी लोग कैसे हो? SURAJ COACHING CENTER में आपका स्वागत है। आज देखते हैं क्लास इलेवन का M.C.Q जो कि 2024 एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, आने वाला है। आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन बोला है which of the following is dimensionless quantity, निम्नलिखित में से कौन सा डायमेंशनलेस क्वांटिटी है? तो इसका आंसर होगा टी, एंगल। फिर बोला है कि what is the dimension of velocity, तो बोला वेलोसिटी का डायमेंशन क्या होता है, ये आपको हम पढ़ा चुके हैं, क्या होता है एल टी माइनस वन। फिर बोला है कि डायमेंशन फार्मूला ऑफ फोर्स, तो फोर्स का डायमेंशनल फार्मूला क्या होता है, तो हम जानते हैं कि एफ बराबर क्या होता है एम ए, और एम ए होता है और मास का होता है एम, और इसका क्या होता है L T, L T minus two. तो ऑप्शन नंबर कितना आएगा वन। फिर बोलिए, बोला है कि the dimension formula of work is the same as the dimension formula of, बोला कि जो वर्क का जो डायमेंशन है वो किसके फॉर्मूला से सेम होता है, तो ऑप्शन नंबर से क्या होगा एनर्जी, इसको किससे सही होता है एनर्जी का। आगे देखिए बोला कि dimension of Planck constant H का जो है उसका डायमेंशन कितना होता है, तो ये बोला गया इसका ऑप्शन क्या होगा option number A M L two T minus one, कितना होगा M L two T minus one. फिर बोला है कि what is the dimension of angular velocity, angular velocity का डायमेंशन क्या होगा। ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बच्चा लोग ध्यान से दीजिएगा, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। जैसे फॉर्मूला क्या होगा dimension M L minus one, M M minus one, L three और टी टी टू, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया है कि बोला which of the following quantity has the dimension M zero L zero T zero. ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, पिछले साल में आया था क्वेश्चन, ध्यान दीजिए क्वेश्चन कि-, किसका होगा, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर इसका स-, सही है स्ट्रेन, स्ट्रेन का कोई डायमेंशन नहीं होता है, ठीक है, स्ट्रेन, सो ऑप्शन नंबर सी। फिर आगे देखिए क्वेश्चन नेक्स्ट नंबर एट नंबर में बोला है कि which of the following quantity in not dimension homogeneous, निम्नलिखित में से कौन समीकरण विमेय रूप से सजातीय नहीं है, तो इसमें कौन सा एफ बराबर एम ए, या फिर नीचे क्या heat loss due to friction, फिर बोला torque equal to force into displacement, none of this में सब है, ठीक है। फिर आगे देखिए next question number nine, which of the following is the dimensionless quantity, निम्नलिखित में से कौन सा विमेयहीन राशि है, तो इसको हम पढ़ चुके हो पहले भी, जिसमें किसी का भी डायमेंशन नहीं होता क्योंकि ये सब कांस्टेंट है, ठीक है। फिर आगे देखिए question number ten, match the following physical quantity in group one and group three dimension. Group one और ग्रुप थ्री में आपको मैच करना है, तो एक का क्या होगा, एक का होगा सी, ठीक है, और दो का होगा ए, मतलब ऑप्शन नंबर इसका ए आएगा। फिर देखिए तीन का होगा डी, ठीक है, और फाइव का होगा बी, फाइव का होगा B. Option number A is, option number A is correct. फिर आगे देखिए, what is the dimension formula of angular momentum. ये तो क्वेश्चन एंगुलर मोमेंटम का डायमेंशन फॉर्मूला भी आपको हम बता चुके हैं जस्ट, क्या होता है, M L two T minus one. फिर आगे देखिए, तो dimension of universal gas constant, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बहुत बार आता है, इसको थोड़ा आप ध्यान लोग दीजिएगा, ठीक है, कि dimension formula universal gas constant form का डायमेंशन फार्मूला क्या होता है, तो ये भी आपको हम पढ़ा चुके हैं कि M minus one L three और टी माइनस टू। फिर आगे देखिए next question, question number thirteen क्या बोला गया कि which of the following quantity has the same dimension as impulse. इनमें ये सब क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो सेम डायमेंशन छाटना है आपको कि किसा किसा डायमेंशन सेम होता है, तो ये सब भी क्वेश्चन आप बहुत थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोला कि निम्न से कौन सा डायमेंशन क्वांटिटी इम्पल्स के आवेग के समान होता है, तो इसका किसके समान होता है, मोमेंटम का, क्योंकि आवेग मोमेंटम से ही बनता है। देखिए डायमेंशन ऑफ प्रेशर, प्रेशर का डायमेंशन क्या होता है, प्रेशर का डायमेंशन बताइए जल्दी लोग कमेंट में, M minus one L minus one T minus two, ठीक है, क्योंकि प्रेशर इक्वल टू होता है फोर्स बाय एरिया, ठीक है। और अभी हम आपको पढ़, पढ़ चुके थे कि फोर्स का होता है M L T minus two और एरिया का एल टू, तो एम, एम क्या होगा, M L minus one T minus two, ये इसका होगा, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, who introduce the concept of dimension analysis, इनमें से कौन सा जो डायमेंशन एनालिसिस का इंट्रोड्यूस किया था, वो सबसे पहले बताया था, कौन था उसमें, जोसेफ फूरियर, ठीक है। फिर आगे देखिए, what is dimension of electric charge, charge का इलेक्ट्रिक डायमेंशन क्या होता है, तो उसका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, एम्पियर और टाइम। फिर आगे देखिए, which of the following is not the name of physical quantity, निम्नलिखित से कौन सा फिजिकल क्वांटिटी का नेम नहीं है, तो कौन सा होगा, देखो डेंसिटी होगा, इम्पल्स होगा, एनर्जी, बचा कौन, किलोग्राम, ठीक है। Which of the following quantity has the same dimension as work, इसमें से डायमेंशन का जो है वर्क का उसके समान, ये सब क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है जी, जो क्वेश्चन पूछा जाता है ना सेम किसके डायमेंशन का सेम है, ये सब क्वेश्चन, ये सब क्वेश्चन थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि which of the following quantity has the same dimension as work, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, एनर्जी। इसका option number A energy. Question number 19 देखते हैं कि the dimension formula of capacitance is, capacitance का डायमेंशन फार्मूला वो क्या है, तो इसका फार्मूला होगा M minus one L minus two T power four A, A square, ठीक है, ए के पावर टू। फिर बोला है कि dimension formula speed of light in vacuum, बोला है कि वैक्यूम में जो स्पीड ऑफ लाइट है उसका डायमेंशन फार्मूला क्या होगा, तो फार्मूला बस सेम जो वेलोसिटी का फार्मूला होता है M L T minus one, क्योंकि ठीक है। आशा करते हैं क्वेश्चन सबको समझ में आया होगा। ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर हम नेक्स्ट 20 क्वेश्चन लाएंगे। धन्यवाद।